हेलो माई डियर शूरवीर कैसे हैं आप सब जी हाँ में बिल्कुल ठीक हो और उमीद करता है वाब अपनी जगह कुशल मंगल हैं तो चलिए शुरू करते हैं नए टॉपिक के साथ और नए टॉपिक क्या है सिक्वेंस एन सिरीज तो चलिए कंसेप को समझते हैं कनसेप यहाँ पर कैसा है आपking कुछ डैरेक्शन दिया रहीगा सौल करने के लिए तो आपको क्या किया दिया रहीगा वैरिएस नंबर्स के शीरीज दिये रहेंगे और एक ब्लैंक दिया रहेगा उस ब्लैंक को फील करना है लग्सक्ट डेक एक जांपन यह आपको कुछ शी राट होगा अब आप ये कहोगे सारी अना थोड़ा नमबर 910 का जैसा समझ में आरा है जी हां मैं कहूंगा यह झोड़ी मैं कहोंगा यह सींशन से हैं यह नंबर टेस्ट के आगे की सीरीज कैसे है आगे की कड़ी कैसे है चलिए एक्जांपल से समझते हैं पिछली बार का जो एक्जांपल पिछली बार जो स्लाइड में था वही एक्जांपल यहां रख दिया और मेंच्टेंग वाले गैप नहीं है लेकिन यह कहीं न कहीं स्कॉर deleted देख औरत्येटते के पी लिए श्कवार वंडिय क आ कंवार वन थी थी के आन ना गयर 292 ओ यलर्टी आंस्वावal प्रूल एटीवं जसर यस तो भाई मेरे इस जो एक्जाम्पल हमने किया ना ऐसे कुछ अगर आपको कुश्चन्स मिलते हैं तो वह कौन सा पैटन है मालूम है सिक्वेंशन सेरीज में वह है स्क्वाइर एंड क्यूब सीरीज पैटन ठीक है और भी इसमें कुछ वैरियेशन हो सकते हैं लेकिन बेसि यहीं कई पर आपको नमबर टेस्ट के अग्जाम्पल संदस दिखेंगे टैन के बाद 11 11 के बाद 12 चैके पर यह सेके नंबर है यह फोर्थ नंबर है और यह सिक्स नंबर ठीक है तो मतलब यहां पर वरन थी फाइव सेवं था नंबर फाइब फाइड तो शेके बासात है सा तो आपने देखा यहां पर कुछ कॉंबिनेशन हुआ है कैसा कॉंबिनेशन की मतलब और के अपने सिक्वेंस हैं और इवन के अपने सिक्वेंस हैं और नमबर 6 10 7 11 8 12 अगर मैं इसको एक सिरीज का हूं क्योंकि सिरीज ही है तो पहला नमबर क्या है 6 तो 1st is odd 2nd number क्या है 10 तो 2nd number 2nd word is even समझे ना यह odd हो गया यह even हो गया यह even हो गया यह even हो गया और यह odd हो गया तो odd का अपना एक pattern है even का अपना एक pattern है तो जो question माग पुछा गया है देखो वो odd है कि even है तो उसका एक pattern है वो यूज कर लो तो ऐसा कुछ अगर आपको मिलता है तो इसे कहते हैं कौन सा pattern combination of different operation is that clear अच्छा इसमें और भी pattern है लेकिन example अभी मैं सिर्व यहीं पर wind up करूंगा क्योंकि हम उसे mcqs में बहुत अच्छे से cover करेंगे तो चलो हमने जो अभी कुछ पढ़ा है उसका एक important facts to remember बना लेते हैं जो आपको mcqs में काफी कुछ cover होने वाला है तो यहां पर मैं आपको जितनी भी possible possible patterns हैं वो मैं यहां पर आपको बता देता हूं ताकि mcqs में आपको वो कहीना कहीं help हो मतलब sequence and series जो हम concept कर रहे हैं इसमें मैं आपको बताने जा रहा हूं कि किस तरह के patterns होंगे जो mcqs में help करेंगी और लिटी दो pattern देख लिया है अब हम उसी के साथ और भी pattern देगे चलो पहला क्या है series with a constant difference मतलब number series में रहेंगे और उनमें जो difference रहेगा constant रहेगा let's take a example same difference between any two consecutive terms example x number मतलब 4 के बाद अगर 6 है 6 के बाद अगर 8 है 8 के बाद अगर 10 है 10 के बाद 12 है तो 12 के बाद बताओ क्या ध्यान से सुनो मैंने क्या बुला 4 के बाद क्या है 6 6 के बाद 8 8 के बाद 10 10 के बाद 12 के बाद क्या आप देखो difference है सब मैं क्योंकि 4 6 8 10 12 है लेकि सब में constant difference है क्या 2 का चार के बाद 6 मतलब 2 का difference 8 के बाद 10 के बाद 12 मतलब 2 का difference तो 12 के बाद कितना अगर दो का difference 4 इसलिए बोला है कि difference between two consecutive terms consecutive लागातार difference रहेगा लेकिन और क्या रहेगा constant example x number only ठीक है next कौन सा pattern आज सकता है आपको series with the increasing difference 4 10 15 12 है ना लेकिन क्या हो रहा है increase हो रहा है लेकिन क्या हो रहा है जो increasing difference है देखो example देख रहा है आपको keep on increasing between two consecutive terms मतलब जो भी numbers रहेंगे उसमें difference है लेकिन कैसा डिफ्रेंस है अगर एक बार एक का डिफ्रेंस है तो दुसरी बार दो का फिर तीन का फिर चार का तो अगली बार पांच का डिफ्रेंस होगा ऐसा हो सकता है या फिर प्लस वन है है या जो समझो नहों है ऐसे असले अब इसले हैं कि ऐसा हो सकता है चलो सिरीज वेट डिक्रीजिंग डिफॉर discriminate ठीक इसका उल्टा प्लस 4, प्लस 5, प्लस 6 है तो उसका रिवर्स ले लो माइनस 4, माइनस 3, माइनस 2, माइनस 1 वाला पैटर्न मिलेगा ठीक है स्क्वार एन क्यूब सीरीज अलड़ी हमने पिछला एक्जामपल कर लिया तो इसमें कोई प्रालम नहीं है Combination of different operation यह भी मैंने आपको पिछली बार ऐक्जामपल में बता दिया तो यह भी हमारा cover हो गया which have 2 different Seriz कोई भी वी डिफेटार सिरीज हो सकता है even इन मेंसे भी कोई एक पैटर्न हो सकता है जिसमें एक से जादा पैटन को यूज किया गया तो अगरर 7 blijf पैटन यूज किया गया 24 तो वो क्या बाओ कहलाईगा Creatary इसक्राइब छण लिश्क उद्धिक है मातलब मतलब टु लिखने का तो दिखने कंद टिखर Ella है दो तीन चार इंक डिक्री सिंग में क्या हो रहा है चार तीन दो एक हो रहा है स्क्वयर क्यूब तो आप पता ही है कॉम्मिनेशन मतलब ऊपर एक दो तीन चार मैंसे कोई भी कॉमबिनेशन यूज़ हुआ है तो वह है तो इसले नियस अभी इन में attitude matters right positive. Take care.